भारत सरकार द्वारा पेश किये गए विता बजट में देश में नए मेडिकल कालेज खुले जाने का प्रस्ताव रखा जिसके प्रथम चरण में मध्यप्रदेश के खजुराहो गमो और सतना संसभी अक्षित्र अंतरगत एक मेडिकल कालेज बनाए जाने की घूशना के बाद खजुराहो संसभी अक्षित्र में सम्मिलत पन्ना जिले में मेडिकल कालेज खुलने की उमीदे जाग चुकी है पंदा में medical बने हिसके लिए जिले के युगावर चात्र चात्राओं और घरेली महिलाओं ने मुहीं छेड़ दी है जिसने देखते ही देखते एक बड़े आंदोलन का रूप ले लिया है पन्ना में Medical College लाना है कि मुहिम में खरेली महिलाएं और छात्राएं भी बढ़ चड़कर हिस्सा ले रही है जो पंप्लेट के माध्यम से लोगों को जागरूप कर रही है छात्राओं का कहना है कि पन्ना जिले में Medical College लाने से न सिर्फ स्वास्थ्य व्यवस्थाओं में सुधार होगा बल्कि यहां के लोगों को रोजकार भी मिलेगा पन्ना में Medical College लाना है कि पन्ना जिले की स्वास्थ्य सुविधाओं में इजाफा हो इसलिए यहां Medical College बनना चाहिए अन्ना में Medical College में समस्थ से बहुत जरूरी है क्योंकि यहां पर जो स्वास्थ्य व्यवस्थाओं है वो सही नहीं है उतनी अच्छी नहीं है और आजपास के गाउं देहातों के लोगी यहीं पे निरोहर हैं सरक्य एक टिवल मात्रे सरकारी अस्पताल है जिसमें इतनी सुवधाय नहीं है अगर यहां मेडिकल काले जाता है तो यहां की लोगों को ही जो देर 200 किलिमीटर दूर भागना पड़ता है वो बचेगाए और यहां पे रोजगार का कोई शाधन अपनी इसी मांद को लेकर 25-25 फरवरी को एक विशाल रैली निकाली जाएगी जिसमें अधिक से अधिक संख्या में लोग शामिल हो इसलिए जन्द संपर्क और सोशल मिडिया के माध्यम से लोगों को फ्रेरित किया जा रहा है लोगों का कहना है कि पन्ना के विकास के लिए Medical College एक गोर्डन चांस के रूप में है क्योंकि पहले ही पन्ना जिला Diamond Park और University पाने का मौका गवाँ चुका है लेकिन इस बार Medical College पन्ना जिले में स्थापित हो इसके लिए लोगों द्वारा पुर्जोर प्रयास किये जा रहे हैं पन्ना से राकेश पाथक की रिपोर्ट